आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ Palak paneer की रेसिपी, जिसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे और बहुत ही कम समय में इसे बना करके तैयार करेंगे। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम इस Palak paneer की रेसिपी को शुरू करते हैं। Palak paneer बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 300 ग्राम पालक लिया है। इसे हमने अच्छे से धो करके ले लिया है। अब यहाँ पे गैस पे मैंने एक बर्तन में पानी उबलने के लिए रख दी है। अब हम सारे पालक को इसमें डाल करके इसे हम ब्लांच कर लेंगे। साथ में यहाँ पे हमने हाफ टेबल स्पून इसमें नमक डाल दिया है। नमक डालने के बाद पालक में मिक्स कर देंगे। उसके बाद लो टू मीडियम फ्लेम पे इसमें उबाल आने का वेट करेंगे। और ये लीजिए, पालक में उबाल आनी शुरू हो चुकी है। एक बार हम इसे इस तरीके से चला लेंगे। हमें इसे ज़्यादा नहीं उबालना, बस एक से दो मिनट और उबालना है। अगर हम ज़्यादा उबालेंगे ना तो Palak paneer का कलर जो है ना वो चेंज हो जाएगा। और ये लीजिए, पालक हमारी उबल चुकी है। अब हम इसे छन्नी में निकाल लेते हैं। ये देखिए, इससे ज़्यादा हमें नहीं इसे उबालना है। और ये लीजिए, सारे पालक को हमने निकाल लिया है। ये देखिए, अब हम इसे ठंडा होने देते हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। गैस पे हम मैंने एक पैन रख दी है। अब हम इसमें टू से थ्री टेबल स्पून तेल डाल देंगे। साथ में यहाँ पे वन टेबल स्पून जीरा, उसके बाद डालेंगे यहाँ पे दो टमाटर, साथ में डालेंगे यहाँ पे एक बड़े साइज में प्याज, आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च, टमाटर और प्याज को हमने रफली चॉप काट करके ले लिया है। सबसे पहले हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्च डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। कुछ सेकंड के लिए हम इसे चलाते हुए पहले हम इसे भून लेंगे। ये देखिए, हमें इसे एक से दो मिनट भून लेना है। और ये आप देख सकते हैं, प्याज को हमने एक से दो मिनट भून लिया है। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। उसके बाद हम इसे चार से पाँच मिनट चलाते हुए भूनते जाएँगे, जब तक कि टमाटर और प्याज जो है ना थोड़ी सी घुल ना जाए। और ये लीजिए, टमाटर और प्याज थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है। ये देखिए, अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ करते हैं और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। अब यहाँ पे पालक ठंडी हो चुकी है। एक मिक्सी का हम जार लेंगे, उसमें सारे पालक को डाल करके इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, पालक को हमने पीस करके तैयार कर लिया है। इसे अब हम एक बाउल में डाल देते हैं और इसे साइड करते हैं।
अब ये प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का जो मिक्सचर हमने तैयार किया है ना, ये भी ठंडी हो चुकी है। सेम जार में हम सारी चीज़ों को डाल देंगे। और ये लीजिए, सारी चीज़ें हमने डाल दी है। जार का ढक्कन लगा करके अब हम इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए, हमने इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लिया। चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने कढ़ाई रख दी है। अब हम इसमें थ्री से फोर टेबल स्पून तेल डाल देंगे। छोटी सी क्यूब बटर की डालेंगे। हाफ टेबल स्पून हम इसमें red chilli powder, half table spoon हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे। इसे डालने के बाद हम एक मिनट के लिए इसे भून लेंगे। अब हमने जो मिक्सचर तैयार किया हुआ था ना, प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन, अदरक का, वो पेस्ट हम इसमें डाल देंगे। दो से तीन मिनट हम इसे चलाते हुए भूनते जाएंगे। जार में हम थोड़ा सा पानी डाल करके इसमें डाल देते हैं, वेस्ट क्यों करना। एक से दो मिनट हम इसे भूनते हुए अब हम इसमें डाल देंगे वो जो हमने पालक को पीस करके रखा हुआ था ना, इसमें डाल देंगे। बाउल में थोड़ा सा पानी डाल करके इसमें मिक्स कर देते हैं। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट हम इसे चलाते हुए भूनते जाएंगे। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं तीन से चार मिनट भुनने के बाद हमने इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है। नमक अभी तक हमने इसमें नहीं डाला था। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसमें नमक डाल दें। नमक डालने के बाद इसे आप अच्छे से मिक्स कर दें। ये देखिए, अब हम इसे एक से दो मिनट पकने देंगे। अब यहाँ पे हमने टू टेबल स्पून फ्रेश क्रीम डाला है। आप चाहे तो दूध की मलाई भी इसमें डाल सकते हैं। क्रीम डालने के बाद इसे आप अच्छे से मिक्स कर दें। और ये लीजिए, हमने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे हमने 200 ग्राम पनीर लिया है। पनीर को मैंने यहाँ पे क्यूब में काट करके ले लिया है। सारे पनीर को आप इसमें डाल दें। और ये लीजिए, सारे पनीर को हमने इसमें डाल दिया है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं हमने इसमें पनीर को डाल दिया है। अब हम इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए, एक से दो मिनट आप इसे पनीर के साथ इसे आप पकने दें। ये आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छी तरीके से पका लिया है। अब हम इसमें हाफ टेबल स्पून गरम मसाला ऐड करेंगे। गरम मसाला डालने के बाद इसे हम मिक्स कर देंगे। Palak paneer हमारी बन के बिल्कुल तैयार है। ये आप इसका ग्रेवी का टेक्सचर देखिए, बहुत ही अच्छी बन के तैयार हुई है। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। अब हम ना इसके ऊपर थोड़ी सी ग्रेट करके पनीर डाल देते हैं ताकि देखने में ना ये और भी टेम्पटिंग लगेगी। और ये लीजिए, हमने इसमें पनीर को ग्रेट करके डाल दिया है। चलते हैं सर्व करने की प्रोसेस पे।
और ये लीजिए, Palak paneer बन के बिल्कुल तैयार है। रेस्टोरेंट जैसी Palak paneer हमने घर पे बना के तैयार की है। मैं तो कहूँगी रेस्टोरेंट से भी अच्छी Palak paneer हमने घर पे बना के तैयार की है। अब हम इसके ऊपर थोड़ी सी पनीर ग्रेट करके डाल देते हैं ताकि देखने में ना ये और भी टेम्पटिंग लगे। इस Palak paneer के साथ ना आप रोटी, चावल, पूरी, पराठे, नान किसी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। ये सभी के साथ परफेक्ट जाती है। मेरे इस तरीके से आप एक बार Palak paneer की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये सभी को बहुत ही पसंद आएगी। अब हम इसके ऊपर ना थोड़ी सी क्रीम डाल देते हैं ताकि देखने में ना ये और भी अच्छी लगे। इस तरीके से आप ज़रूर एक बार ट्राई कर सकते हैं। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। Thank you.